नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि कर्मचारियों की सैलरी में होगा ज़बरदस्त इजाफा, कर्मचारियों को मिलेगा बढ़े हुए डीए और फिटमेंट फैक्टर का लाभ। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि कर्मचारियों को जो उनका डीए अब बढ़ने वाला है, जो बढ़कर बयालीस प्रतिशत हो जाएगा और फिटमेंट फैक्टर का जो लाभ मिलेगा वो कब मिलेगा, सरकार उसकी घोषणा कब करेगी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र सरकार के कर्मचारी को जल्द ही उनके वेतन को लेकर अच्छी खबर मिल सकती है। दोस्तों, केंद्र सरकार इस महीने महंगाई भत्ते और फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी की घोषणा कर सकती है। फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी के बाद सरकारी कर्मचारी का न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर सीधा छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगा। सरकार अब मार्च में फिटमेंट फैक्टर और महंगाई भत्ते को रिवाइज कर सकती है। अभी कर्मचारी का फिटमेंट फैक्टर वर्तमान में दो दशमलव पाँच सात प्रतिशत है। इसका मतलब है कि अगर किसी को बयालीस सौ ग्रेड पे में पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का बेसिक वेतन मिलता है तो उसका कुल वेतन पंद्रह हज़ार पाँच सौ गुना में दो दशमलव पाँच सात रुपये यानी उनतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपये होगा। छठे सीपीसी ने फिटमेंट रेशो एक दशमलव आठ छः करने की सिफारिश की थी। रिपोर्ट के मुताबिक कर्मचारी अब सरकार से फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ करने की मांग कर रहे हैं। यह बढ़ोतरी न्यूनतम वेतन को अठारह हज़ार रुपये से बढ़ाकर सीधा छब्बीस हज़ार रुपये कर देगी। दोस्तों, महंगाई भत्ता और महंगाई राहत को साल में दो बार रिवाइज किया जाता है। ये नई दरें एक जुलाई और एक जनवरी से लागू होती है। सरकार ने पिछली बार सितंबर 2022 में डीए में बढ़ोतरी की थी, जिससे देश के 48 लाख केंद्र सरकार के कर्मचारी और अड़सठ लाख पेंशन भोगियों को फायदा हुआ था। तब सरकार ने डीए को चार प्रतिशत बढ़ाया था। सरकार ने चौंतीस प्रतिशत से डीए को बढ़ाकर अड़तीस प्रतिशत कर दिया था। इससे पहले सरकार ने सातवें वेतन आयोग के तहत मार्च में डीए तीन प्रतिशत बढ़ाया था और डीए बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो गया था। दोस्तों, फिटमेंट फैक्टर के अलावा सरकार जल्द ही डीए को भी रिवाइज कर सकती है। दोस्तों, सरकार जल्द ही 18 महीने के बकाया डीए एरियर के मुद्दे को भी हल कर सकती है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनरों को 1 जनवरी 2020, 1 जुलाई 2020 और 1 जनवरी 2021 के लिए डीए और डीआर नहीं बढ़ाया गया था। अब कर्मचारी इस पर इसे बढ़ाने का दबाव डाल रही हैं। तो उम्मीद है कि जल्द ही सरकार इस पर कोई फैसला लेगी और जल्द ही केंद्रीय कर्मचारियों को 18 महीने का जो एरियर बकाया है उसका पैसा जल्द ही कर्मचारियों के खाते में आएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।